अगर आपको भी बच्चे पैदा कर कर ऐसे छोड़ दिया जाता तो शायद आप समझ लेते, लेकिन इनको ऐसे छोड़ दिया जाता है। अगर आपकी बॉडी का कोई टेस्ट होता, आपके भी पकौड़े शकौड़े बनते होते तो आप शायद समझ लेते, लेकिन इनका मांस भी बिकता है और ये भी बिकते हैं। अगर इंसान को मारने का भी जुर्माना 10 से लेकर 50 रुपये तक होता तो शायद इंसान रोज़ मरता और मारा भी जा सकता था, लेकिन इनको मारने का जुर्माना केवल 50 रुपये है। जब कोई भी एनिमल लवर कोई इंजर्ड एनिमल देखता है तो उनका गुस्सा सबसे पहले उस व्यक्ति पर जाता है जिसने ये काम किया होता है। शायद मेरे हिसाब से ज़्यादातर एनिमल लवर्स को ये ही नहीं पता होगा कि ये सारी cruelty करने के लिए अगर आपको वो व्यक्ति पकड़ भी लो तो उसको जो सज़ा है कानून के रूप में केवल 10 से लेकर 50 रुपए के बीच में ही मिलती है। Prevention of cruelty to animals act 1960 में बना ताकि जानवरों पर cruelty रोकी जा सके। इस पर जो बंदा cruelty करता था उसको सज़ा थी जो वो केवल 10 से लेकर 50 रुपए के बीच रखी गई थी और ये सज़ा आज भी 10 से लेकर 50 रुपए के बीच में ही है। मेरे हिसाब से आज की जो जानवरों की इन सभी की स्थिति है, इन पर जो cruelty होती है उस पर ज़्यादा योगदान इस एक्ट का भी रहता है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जो cruelty करने जाता है अगर वो देखता है कि उसको सज़ा इतनी ही मिलनी है तो वो मेरे हिसाब से अपने माँ बाप, अपने दोस्त, बहन भाई या किसी भी गर्लफ्रेंड का गुस्सा एनिमल पर अगर वो उतारना चाहे तो वो बड़ी आसानी से उतार देगा। अब शायद अगर इंसान पर अत्याचार करने की सज़ा भी इतनी ही होती तो मेरे हिसाब से इंसान रोज़ इन जानवरों की तरह ही सड़कों पर मरता और मारा भी जा सकता था और उसका भी शायद मांसपेशियां इनकी तरह ही बिकती बाज़ारों में शरेआम वो भी। लेकिन आखिर में मैं आपको यही बोलूँगा, भले ही आप इस वीडियो को शेयर ना कीजिए लेकिन इन सभी की केयर ज़रूर कीजिए।